दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हो तो आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि एक वीडियो बनाने के लिए हमें कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, टॉपिक रिसर्च करना पड़ता है, फिर उस पर वीडियो बनाना पड़ता है, फिर उसकी एडिटिंग करना पड़ता है, फिर वीडियो अपलोड करना पड़ता है, फिर वीडियो का थंबनेल, टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, ये सभी चीज़ें हमें करना पड़ता है एक वीडियो के लिए। तो इसी तरीके से हम लोग जो है काफ़ी सारी मेहनत करके अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियोस अपलोड करते हैं। और मान लीजिए कि हम लोगों ने अपने चैनल पर काफ़ी सारी मेहनत किया है, मेहनत से अपने चैनल पर वीडियो अपलोड किया है और उस बीच अगर हमारा चैनल hack हो जाए, कोई हमारा चैनल hack कर ले, तो हमें कितना दुख होगा, बहुत ही ज़्यादा दुख होगा कि हमने इतनी सारी मेहनत की और हमारा चैनल hack हो गया। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने चैनल को hack hone se kaise bacha सकते हो, आपको अपने चैनल पर क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इस वीडियो में आप लोगों को मैं बहुत ही अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा जरूर देखिएगा। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरा नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है राज और आप देख रहे हो Raj Pasi YouTube channel. Channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अपने YouTube channel को सिक्योर करने के लिए सबसे पहले आपको जो काम करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने चैनल पर कौन सी ऐसी गलती है जो नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ, आप भी ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि ये मेरा बिल्कुल ही नया चैनल है और इस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। अब दोस्तों, आपको सिंपली देखिए करना क्या है, आपको यहाँ पे देखिए नीचे की साइड आपको एक अर्निंग का डॉलर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि आपको अपने चैनल पर आ, मतलब एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम तीन सौ पैंसठ दिनों में कंप्लीट करना है, या फिर एक हज़ार सब्सक्राइबर और दस मिलियन व्यूज़ नब्बे दिनों में कंप्लीट करना है। इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। और यहाँ पे ईमेल मी का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे अगर आप क्लिक कर दोगे तो जैसे ही ये क्राइटेरिया कंप्लीट होता है तो आपको एक मेल आ जाएगा यूट्यूब की तरफ से कि आपका ये जो क्राइटेरिया है कंप्लीट हो गया है, आप इसे मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो इसे हम अभी रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों ठीक उसके नीचे आप लोगों को 2 स्टेप वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा। ये वाला जो ऑप्शन है इसे अनेबल करना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अपने चैनल का 2 स्टेप वेरिफिकेशन अनेबल नहीं किया है तो इसे अनेबल कर लीजिएगा। और अगर आपने 2 स्टेप वेरिफिकेशन अनेबल करके रखा हुआ है तो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा कि आपको अपने चैनल पर कौन सी ऐसी गलती है जो नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसे अनेबल करके आप लोगों को बता देता हूँ कि 2 स्टेप वेरिफिकेशन को अनेबल कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे 2 स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे टर्न ऑन का एक बटन मिलेगा आपको, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपन हो जाएगा। अब ये जो पेज ओपन होगा यहाँ पे आपको देखिए सबसे पहले अपने चैनल का जीमेल आईडी यहाँ पे सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है आप लोगों को। दोस्तों, जीमेल आईडी सेलेक्ट करने के बाद आपको पासवर्ड यहाँ पे फिल कर देना है अपने जीमेल आईडी का। तो चलिए मैं यहाँ पे पासवर्ड फिल कर लेता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही पासवर्ड को फिल कर दिया है।
पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाला बटन दिखेगा, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने खोलकर आ जाएगा। अब यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर डालना होगा जिस पे आपको एक कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे फिल करना होगा। तो चलिए मैं एक अपना नंबर डाल लेता हूँ सबसे पहले। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना एक मोबाइल नंबर फिल कर दिया है और यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हो यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज और फ़ोन कॉल का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इसे टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट का एक बटन मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके उसी नंबर पे एक कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पे आपको फिल करना होगा। तो कोड का हम वेट कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो कि कोड भी आ चुका है फोर एट और नाइन वन सेवन वन। चलिए इस कोड को हमने यहाँ पे फिल कर दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे फिर से आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले बटन पे मैंने फिर से क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे worked turn on two step verification, उसके बाद यहाँ पे टर्न ऑन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आप लोग एनेबल कर सकते हो, इसको मतलब ऑन कर सकते हो। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस बटन पे और जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है वो एनेबल हो जाएगा। दोस्तों मैं अपने वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में वापस आ चुका हूं और जैसा कि यहाँ पे मैं फिर से क्लिक कर देता हूं डॉलर वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। यहाँ पे आप लोग जैसा कि देख रहे हो यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन का जो ऑप्शन है यहाँ पे टिक मार्क का ऑप्शन आ चुका है और ये जो टू स्टेप वेरिफिकेशन है अगर आपने एनेबल नहीं किया है तो इसको एनेबल जरूर से कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप अपने YouTube channel का टू स्टेप वेरिफिकेशन एनेबल कर देते हो तो इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि मान लीजिए कि किसी को भी अगर आपके जीमेल आईडी और पासवर्ड का पता चल जाएगा तो वो आपके चैनल को मतलब कहीं पर भी लॉगिन नहीं कर पाएगा। जैसे ही वो लॉगिन करने की कोशिश करेगा अपने पीसी में, मोबाइल फ़ोन में, तो आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, उसके ज़रिए आपको पता लग जाएगा कि आपके अकाउंट को कोई लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है ना दोस्तों, तो इससे आपको ये बेनिफिट होगा, आपका चैनल कोई हैक नहीं कर पाएगा। दोस्तों दूसरी गलती आपको ये नहीं करनी है, कभी भी किसी को भी अपना आईडी पासवर्ड बिल्कुल भी नहीं देना है। ठीक है ना, भूल कर भी किसी को भी अपना आईडी पासवर्ड बिल्कुल भी नहीं देना है। अगर ऐसा अगर आप लोग करोगे, अगर सोशल मीडिया पे अगर किसी को आपने अपना फ्रेंड बनाया है, अगर आप लोग पूरा विश्वास करते हो, भरोसा करते हो, ये सोचकर कि यार इस बंदे को मैं अपना ये दे दूँ, मेरा ये प्रॉब्लम है, ये बंदा इसे सॉल्व कर देगा, तो ऐसा सोचकर आप किसी को भी अपना आईडी पासवर्ड बिल्कुल भी मत दीजिएगा। ऐसा करोगे तो क्योंकि आजकल मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसा धोखाधड़ी करते हैं एक दूसरे के साथ, तो आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले ही एक चैनल हैक हुआ था, अभी शायद आप लोगों को पता होगा, द ट्रू गाई के नाम से चैनल था, उस पर दो मिलियन सब्सक्राइबर थे। तो उन्होंने क्या किया था, अपना जो आईडी है और पासवर्ड है किसी को दे दिया था और उस बंदे ने क्या किया, उसके चैनल को ही हैक कर लिया। वहाँ से मतलब उसका ईमेल आईडी और पासवर्ड उसको पता लग गया, तो उसने सारा उस वहाँ से उसका जो नंबर था, रिकवरी ईमेल आईडी था, सब कुछ हटा के उसने अपना ऐड कर दिया, उसके चैनल को ही हैक कर लिया। तो इसीलिए आपको कभी पर, मतलब कभी भी किसी भी सोशल मीडिया पे किसी को, किसी के ऊपर भी भरोसा नहीं करना है। ठीक है ना दोस्तों, तो ये गलती आपको कभी भी नहीं करनी है, किसी को भी अपना आईडी पासवर्ड बिल्कुल भी नहीं बताना है। अगर आप चाहते हो कि आपका चैनल कभी भी हैक ना हो, कोई भी मतलब आपके चैनल पर छेड़खानी ना कर पाए, तो आपको ये गलती नहीं करनी है और अपने चैनल पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को अनेबल करके ही रखना है।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल, इस चैनल को तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस चैनल पर भी बहुत जल्द मतलब वीडियो आने वाली है। तो चलिए दोस्त आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना।